ज़्यादा समय ख़राब न करते हुए सीधी बात करेंगे। इस वीडियो में आपको अपना YouTube channel desktop site mode में ओपन करना सिखाया गया है। बेसिकली ये वीडियो बिगिनर्स के लिए है, जो नए यूट्यूबर हैं, जिनको अभी तक चैनल डेस्कटॉप साइट मोड में ओपन नहीं करना आता है। जी हाँ, जैसे computer में आपका चैनल ओपन होता है, ठीक उसी प्रकार मोबाइल में अपना चैनल खोलने के लिए हम चैनल को डेस्कटॉप साइट मोड में ओपन करते हैं। कैसे? देखिए, सबसे पहले आपके मोबाइल को क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। जैसे ही क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे, कोने में यहाँ पर ये तीन डॉट दिखाई देते हैं, इन पर आपको क्लिक करना है। इन पर क्लिक करते ही आपके सामने आपके मोबाइल में ये नया टैब ओपन होता है, new incognito tab. इस पर टैब करना है। जैसे ही इस पर क्लिक कर देंगे, ऐसे ऑप्शन खुलेगा और यहाँ पर एक सर्च बार आती है। इस सर्च बार में आपको लिख देना है Y T. Y T short में लिख सकते हैं, आप पूरा लिखना चाहो यूट्यूब भी लिख सकते हैं। जैसे ही ये लिखकर आप Search करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर एक लिंक आ जाता है, ऑफिशियल यूट्यूब का लिंक है। इस पर क्लिक करेंगे। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आगे एक नया पेज ओपन होता है। देखिए, ये पेज कुछ इस प्रकार से ओपन होता है और हमारे सामने यहाँ पर राइट साइड में कोने में इस तरीके का आईडी का एक सिंबल आता है। इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही हमें एक ऑप्शन दिखता है साइन इन। साइन इन पर क्लिक करना है। जैसे ही साइन इन पर क्लिक करेंगे, हमारे से यहाँ पर चैनल की ईमेल आईडी मांगी जाती है। देखिए, ये जो बॉक्स आ गया उसमें आपकी चैनल की ईमेल आईडी लगा देनी है जिससे आपका YouTube Channel बना हुआ है। मैं लगाता हूँ और ओपन करता हूँ। ईमेल आईडी लगाकर नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। नेक्स्ट पर जैसे ही क्लिक किया, हमारे सामने ऑप्शन आ गया पासवर्ड का। अब मैं यहाँ पर पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। पासवर्ड मैंने लगा दिए हैं। अब नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। ठीक इसी प्रकार आपको भी अपने चैनल के पासवर्ड लगाकर यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, आपका पेज कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर प्रॉपर रूप से डेस्कटॉप साइट में ओपन करने के लिए फिर से इस थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे। इन पर क्लिक करते ही हमारे सामने ऑप्शन आता है डेस्कटॉप साइट। इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद पेज रिफ्रेश होकर कुछ नए डिजाइन से यहाँ पर ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर प्रॉपर रूप से आपका जो YouTube Channel है ये डेस्कटॉप साइट मोड में ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए, मैं दिखाता हूँ राइट साइड में इस तरीके से आपके चैनल का लोगो यहाँ पर दिखा देगा। इस पर क्लिक करते ही आपके चैनल की सारी सेटिंग यहाँ से ओपन हो जाती है। जो आप अपने लैपटॉप और computer में खोलते हैं वो सारा काम यहाँ पर कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है your channel और यूट्यूब स्टूडियो, ये दोनों यहाँ पर बहुत अच्छे ऑप्शन, इनसे ही सारा काम होता है चैनल पर। जैसे ही your channel पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपके सामने ये दो ऑप्शन आते हैं, कस्टमाइज चैनल और मैनेज वीडियोज़। यहाँ से सारी सेटिंग होती है और सब कुछ होता है। अब आगे वीडियो में मैं आपको ये जो डेस्कटॉप साइट मोड में मोबाइल को ओपन करना नहीं सिखाऊंगा और बाकी सब कुछ बताया जाए।